अस्सलाम वालेकुम, welcome to Shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। uk की अहम तरीन अपडेट्स लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं। तो हमेशा की तरह यही रिक्वेस्ट करूँगी कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा, वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। और अगर आप में से हमारे चैनल पर कोई न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए टाइम को वेस्ट के बगैर बढ़ते हैं आज की अहम तरीन अपडेट्स की जानिब। तो इंग्लैंड का नया इमिग्रेशन कानून जो कि सात साल का है तो वो जून से शुरू हो रहा है। तो इसमें बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन है, जैसा कि ये नया कानून छः अप्रैल से इम्प्लीमेंट हो रहा है। तो सबसे पहले ये क्लियर रहे कि ये कानून बीस जून दो हज़ार बाईस से शुरू होगा, जिसका जिसको कहा जाता है एपिडेमिस प्राइवेट लाइफ वाला कानून, तो वो बीस जून से शुरू होगा। तो इससे पहले जिनकी एक्सटेंशन आ रही है तो वो जो डाल रहे हैं तो उसको चलाए चलाई रखें। और मज़ीद दूसरी कन्फ्यूजन ये है कि ये कानून हर बच्चों पर अप्लाई होगा, तो ये कानून सिर्फ उन बच्चों पर ही अप्लाई हो रहा है जो कि इस मुल्क में यानी कि इंग्लैंड में पैदा हुए हैं और जिनकी अब उम्र सात साल हो गई है, तो वो अप्लाई कर सकते हैं इंडेफिनेट लीव टू रिमेन के लिए। और फिर इसी तरह तीन साल के बाद वो अप्लाई करेंगे नेशनैलिटी के लिए। लेकिन बहरहाल इस एप्लीकेशन का फॉर्म होगा और इसकी फ़ीस होगी, लेकिन मेथड क्या होगा, तो जब ये कानून इम्प्लीमेंट होगा तो इससे कुछ अरसे पहले फॉर्म को जारी कर दिया जाएगा, तो फिर पता चलेगा कि इस फॉर्म पे एप्लीकेशन डालेंगी। जैसा कि मिसाल के तौर पर जो उन्होंने कंसेशन निकाली थी जिसमें ये कहा था कि जो बच्चे अठारह साल से ऊपर हैं तो फिर F L R F P application वो डालेंगे सेटलमेंट की, और F L R F P पे आपको फ़ी वेवर मिलेगा। तो इसलिए अभी तक इस कानून में ये वाज़ेह नहीं हुआ है कि ये जो नया इमिग्रेशन रूल आ रहा है एपिडेमिस प्राइवेट लाइफ, तो इसमें कौन सी एप्लीकेशन डालेगी डलेगी, तो इसका नाम क्या होगा, तो वो जब आएगी तो इसकी फ़ीस और इस एप्लीकेशन का नाम क्या होगा वो आप लोगों के साथ लाजमी तौर पर शेयर किया जाएगा। और ये भी डाउट है कि अगर मेरा बच्चा इंडेफिनेट हो जाएगा या मेरा बच्चा ब्रिटिश हो जाएगा तो मुझ, मुझे भी साथ में इंडेफिनेट मिल जाएगी। तो अगर पेरेंट्स की बात की जाए तो उन पे वही पाँच ईयर यानी कि फाइव ईयर रूट या फिर टेन ईयर रूट अप्लाई होगा। ये थी आज की अहम तरीन अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई है। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। इसी के साथ फिर मिलती हूँ किसी लेटेस्ट अपडेट में। आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।